Welcome to career Humsafar, सफ़र कामयाबी तक। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग कवर कर रहे हैं बीपीएससी मेंस के लिए इंडियन पॉलिटी को, जो कि जीएस पेपर टू के साथ साथ पीएसआईआर ऑप्शनल के लिए यह हेल्पफुल है। तो इस वीडियो में हम कवर करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन एंड कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को, और यह क्वेश्चन आपके सामने है जो कि बीपीएससी सिक्सटी थर्ड में पूछा गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन एंड कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के बीच डिफरेंस क्या है। यदि इस क्वेश्चन का आंसर लिखना होता, मीन्स हम केवल फर्स्ट पार्ट की बात कर रहे हैं, यहाँ पे और भी क्वेश्चन है डॉक्ट्राइन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर, तो इसमें केवल मैं चर्चा करूँगा कॉन्स्टिट्यूशन एंड कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के बारे में। तो यदि हमसे पूछा जाता तो क्या करते, हम सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन को डिफाइन करते, फिर कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के बारे में चर्चा करते और उनके बाद है ना दोनों में हम डिफरेंस लिख देते, हो जाता हमारा काम। तो देखिए, अब हम चर्चा करें, यकीन मानिए आप अच्छे से केवल सुनते जाइए, आपको कई सारे पॉइंट्स मिलेंगे और डायरेक्ट है जो आप इन चीज़ों को लिख देंगे तो आप काफ़ी अच्छा आंसर लिख पाएंगे। तो देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन का हिंदी क्या होता है, संविधान। और जैसे ही संविधान सब चलता है तो भारत के संदर्भ में एक ही इमेज आता है, वह भीमराव अंबेडकर। भीमराव अंबेडकर का आपने इमेज देखा होगा और आपने उसमें क्या देखा होगा कि भीमराव अंबेडकर एक किताब लिए रहते हैं और वह किताब किस चीज़ का है, भारतीय संविधान का है। It means भारतीय संविधान भी एक किताब है और किताब जैसा कि आप जानते हैं उसमें कई सारे चैप्टर्स को मिला कर करके एक बुक बनाया जाता है। वैसा ही यहाँ पे भी कई सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को कलेक्ट किया गया है और एक किताब बना दी गई है जिसका नाम दिया गया है भारतीय संविधान। इसका मतलब है कि कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन होगा वह रूल्स एंड रेगुलेशंस का या क्या होगा, कलेक्शन होगा और इसी के आधार पे किसी देश की शासन व्यवस्था चलाई जाती है। अतः यह highest law of the land और supreme law of the land कहलाता है। इसके ऊपर कोई भी कानून नहीं चलती है, मीन्स यही सबसे क्या होता है, सुप्रीम होता है, है ना। अब नेक्स्ट मैं बात करूं कि आखिर कॉन्स्टिट्यूशन है क्या, मीन्स कॉन्स्टिट्यूशन जो है क्या बतलाता है, तो यह है जो कई सारी चीज़ों को बताता है। जैसे कि आप यहाँ पे देखें रिलेशन बिटवीन सिटीजन्स, है ना, फिर सिटीज़न और स्टेट के बीच का क्या रिलेशन है, साथ ही यह जो गवर्नमेंट के डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स हैं, चाहे वह लेजिस्लेटिव हो, एग्जीक्यूटिव हो, जुडिशियरी हो, इनके क्या फंक्शंस हैं और इनके बीच क्या रिलेशन है, साथ ही इन्हें पावर कहाँ से मिलता है, ठीक है, इन सभी चीज़ों को आप कॉन्स्टिट्यूशन बताता है। साथ ही यही कॉन्स्टिट्यूशन है जिसने हमें क्या फंडामेंटल राइट दे रखा है, साथ ही यही कॉन्स्टिट्यूशन है, है ना, जो हमारा फंडामेंटल राइट को प्रोटेक्ट भी करता है और रिलेशन तो बतलाता ही है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है वह क्या करता है, रिलेशन को बतलाता है और किसके किसके बीच? तो सरकार के कई सारे ऑर्गन्स के बीच। साथ ही यह है जो क्या डेमोक्रेटाइजेशन को भी बढ़ावा देता है, जिसके तहत सबकी डिग्निटी सेम है, सब कानून के समझ सब सेम है, सबको वोटिंग राइट है, है ना। मीन्स इसका बेस ही एक प्रकार से कहिए कि इक्वालिटी है, यह डिस्क्रिमिनेशन की बात नहीं करता है, जो कि किस पे, यह जेंडर के बेस पे हो, कास्ट के बेस पे हो, रिलीजन के बेस पे हो, है ना, फिर छुआछूत के बेस पे हो, इन सभी बेस पे यह डिस्क्रिमिनेशन की बात नहीं करता है। और इस प्रकार से देखा जाए तो इसे ग्रेनविल ऑस्टिन ने इन सभी कारणों से इसे सोशल रिवॉल्यूशन का डॉक्यूमेंट कहा था, इंडियन पर्सपेक्टिव से मैं बात करूँ तो। ठीक है, चलिए अब देखिए इसके एक पहलू और है। जैसा कि आप जानते होंगे म्यांमार हो गया, नॉर्थ कोरिया हो गया, चाइना हो गया, इन सभी जगहों पे कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम नहीं है, वहाँ का जो रूलर है, है ना, पॉलिटिशियन है, उनकी पार्टी है, उसकी सुप्रीमेसी है। और इस कंडीशन में क्या होता है कि वहाँ की जनता की जो लिबर्टी और राइट्स हैं वह क्या हो जाते हैं, कर्टेल हो जाते हैं, कॉम्प्रोमाइज हो जाते हैं, है ना। तो यहाँ पे <clears throat> अलग-अलग आपको दुनिया में एस्पेक्ट देखने को मिलेंगे। जबकि आप देखें अपने देश इंडिया हो चाहे आपका यूएसए हो, यहाँ पे आपको कॉन्स्टिट्यूशन की सुप्रीमेसी दिखेगी, रूल ऑफ लॉ दिखेगा, इसी को हम कहते हैं सुप्रीमेसी ऑफ द लॉ। साथ ही साथ ही यहाँ क्या है, जो गवर्नमेंट की पावर है अनलिमिटेड नहीं, यहाँ लिमिटेड है। और यहाँ लोग क्या इंजॉय करते हैं लिबर्टी को, फ्रीडम को। जैसा कि आपने सुना होगा हाल ही फिलहाल में ईरान की कोई एथलीट थी और उन्होंने जो हिजाब है, बिना हिजाब का पार्टिसिपेट कर लिया गेम में, जिसके कारण से है ना अभी शायद लापता है। इसके बाद और भी आपने सुना होगा कि सरकार के खिलाफ जैक मा ने कुछ बोल दिया, सरकार ने उन्हें डिटेन कर रखा था। तो कई प्रकार की चाइना वगैरह में समस्याएं हैं। इसके बाद समस्या हर जगह होती है ऐसे। हाँ, तो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म अब क्या है, तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म जो है यह बात करता है किसकी, संविधान की शासन की। मीन्स आपने जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, है ना, आपने जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, क्या आप उस कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चल रहे हैं या नहीं। केवल क्या कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया लेकिन क्या रूलर का यहाँ रूल चल रहा है, रूल बाई लॉ चल रहा है, ठीक है, तो यहाँ फिर गड़बड़ हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ रूल ऑफ लॉ है, लॉ है, रूल बाई लॉ नहीं है, है ना। लिमिटेड गवर्नमेंट और रूल ऑफ लॉ की यहाँ पे बात की जाती है, ठीक है। तो यह कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म है, मीन्स संविधान के अकॉर्डिंग शासन चलाया जाए, बस सिंपल सी बात है, वही है जो आपका संविधानवाद है। जिस प्रकार से कहा जाता है कि हम लोग क्या किताब नए खरीदने के लिए काफ़ी उत्सुक रहते हैं, लेकिन किताब वाली नॉलेज को हम गेन नहीं कर पाते हैं। तो किताब खरीदना, किताब एक कॉन्स्टिट्यूशन हो गया और उसके इसेंस को अपने जीवन में उतारना, यही तो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म है और यही है जो डेमोक्रेसी का उद्देश्य भी है। यही कारण से कहा जाता है कॉन्स्टिट्यूशन एक क्या है तो मीन्स है, जबकि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म जो है यह क्या है, गोल है, यही हमें अचीव करने हैं, है ना। साथ ही यही कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म जो है यह क्या है, आपका लिमिटेड गवर्नमेंट की बात करता है। यहाँ सेपरेशन ऑफ पावर है, ठीक है, जैसे लेजिस्लेटिव है, एग्जीक्यूटिव है, जुडिशियरी है, इनके बीच सेपरेशन ऑफ पावर है। इनके बीच में क्या है, चेक एंड बैलेंस है, है ना, एक दूसरे को चेक एंड बैलेंस करते रहती है। अब देखिए दूसरे पर्सपेक्टिव से देखें कीवर्ड के माध्यम से, ताकि आप इजीली इसे आंसर में डायरेक्ट कोट कर पाएँ। तो कॉन्स्टिट्यूशन को हम कहें तो यह एक लीगल डॉक्यूमेंट है, यह सोर्स ऑफ पावर है, यहीं से सबको लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव को पावर यहीं से मिलते हैं। सिटीजन का जो फंडामेंटल राइट है यह प्रोटेक्ट करता है और यह रिलेशन को बतलाता है, जैसे सेंटर स्टेट के बीच क्या रिलेशन है, सिटीज़न और गवर्नमेंट के बीच क्या रिलेशन है, तो इन सभी चीज़ों के बारे में बतलाता है। कॉन्स्टिट्यूशन का फंक्शन है कि यह आइडियोलॉजी को एक्सप्रेस करता है। जैसे हम जानते हैं कि इंडिया एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है, तो यह आइडियोलॉजी ही तो है। यह बेसिक लॉ की बात करता है, यह ऑर्गेनाइजेशनल फ्रेमवर्क की भी बात करता है, ठीक है। इसके बाद है जो किस प्रकार का गवर्नमेंट है, लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट, जैसे कि आप जानते हैं सेंटर लेवल पे, स्टेट लेवल पे और लोकल लेवल पे भी हमारे यहाँ गवर्नमेंट है। इसके बाद है जो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट कैसे होगा, जैसे ऑर्डिनरी प्रोसीजर होगा, स्पेशल होगा, या फिर स्पेशल प्लस जो स्टेट का कंसेंट लेना होता है उसके थ्रू होगा। तो इन सभी चीज़ों के संदर्भ में आपका कॉन्स्टिट्यूशन बतलाता है। यह कई प्रकार के हैं। मेनली मैं बात करूँ रिटर्न हो गया, अनरिटन हो गया। रिटर्न किसे कहते हैं? जिसका एक रिटर्न और अनरिटन दोनों में लिखा ही हो, लिखा हुआ होता है, लेकिन दिक्कत यह है कि रिटर्न में, रिटर्न में आपको पॉजिटिव चीज़ क्या मिलेगी कि सब सिस्टमेटिक तरीके से एक जगह मिलेगी। अनरिटन में क्या होता है कि एक जगह यह भी लिखा हुआ लेकिन एक जगह सिंगल डॉक्यूमेंट पे इसे लिखा नहीं गया है, या इसमें कई सारे ट्रेडिशन हैं, नॉर्म्स हैं, है ना, या फिर किसी प्रकार का जजमेंट है, एक्सपीरियंस है, इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है। अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन आपको मिलेंगे कहाँ, तो यूके में मिलेंगे। इसके बाद है जो आपका इसराइल में मिलेंगे, न्यूजीलैंड में मिलेंगे, इन सभी जगहों पे आपको अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन देखने को मिलते हैं। जबकि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन जो कि सबसे पहले किसका है, आपका यूएसए का है। इसके बाद देखिए रिजिड है, फ्लेक्सिबिलिटी है, यानी अनरिजिड है। तो रिजिड मीन्स दोनों का हमारे यहाँ सामंजस्य है, ठीक है। रिजिड इसलिए है ताकि कोई इजीली इसे अमेंड ना कर सके, संविधान के साथ खेल ना सके, और क्या फ्लेक्सिबल इसलिए है ताकि इतना भी कठोर ना हो जाए कि जो आने वाली जो चुनौतियां हैं उसे, उस बाधाओं को पार ना किया जा सके, है ना। तो कहने का मतलब है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का कोई भी पार्ट है जो क्या अमेंड किया जा सकता है, लेकिन बहुत ना तो इजीली और ना ही बहुत कठोरता से, मीन्स यह टॉपिक के ऊपर यह डिपेंड करता है कि किसके लिए हमें रिजिड और फ्लेक्सिबल, है ना, दो प्रकार की चीज़ें देखने को मिलेगी। तो अलग-अलग संदर्भ हैं इनके। इसके बाद फेडरल हो गया, यूनिटरी हो गया। फेडरल मतलब यह होता है डिवोल्यूशन ऑफ पावर, जैसे आ, आपका सेंटर और स्टेट के बीच है तो यहाँ पे क्या है, पावर है जो डिवाइड कर दी गई, यही तो फेडरल है। यूनिटरी मतलब क्या होता है कि सभी पावर सेंटर के पास, मीन्स जैसे कोई भी बिहार का, बिहार हो गया चाहे फिर कोई भी स्टेट हो गया, तो इन सब का पावर है जो किसके पास, सेंटर के पास चला जाए। और बिहार गवर्नमेंट है या कोई भी गवर्नमेंट है उसे सेंटर अपने हिसाब से पावर दे, तो यह यूनिटरी का एग्जाम्पल आ जाता है, जैसे श्रीलंका वगैरह हो जाता है। अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, अभी हमने चर्चा किया, यह क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन का गोल है, एक प्रकार का सिस्टम है, किस चीज़ का, गवर्नेंस का। अतः इसे नॉर्मल वे में कहा जाए तो यह लिमिटेड गवर्नमेंट की बात करेगा, यह रूल ऑफ लॉ की यहाँ पे बात करता है। ऐसे <clears throat> इसे दूसरे तरीके से कहें तो यह कन्फाइनिंग, स्ट्रक्चरिंग और चेकिंग की भी यह बात करता है। उसके बाद है जो इसके कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म जो है, इसके प्रिंसिपल क्या हैं, तो पॉपुलर सॉवरेंटी मीन्स यहाँ पे जनता, इसमें क्या जनता की भागीदारी होती है, जनता ही संप्रभु है, जनता वोट करती है, है ना, अपने सदस्यों को मीन्स चुनती है, अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनती है। साथ ही यह रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट है, मीन्स जनता जिसे चुनकर करके भेजती है, जनता के प्रति रिस्पॉन्सिबल होती है, अकाउंटेबल होती है। किसमें, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म में। इसमें सेपरेशन ऑफ पावर होता है, इंडिपेंडेंट जुडिशियरी होता है। तो जैसा कि आप जानते हैं सेपरेशन ऑफ पावर है तो <clears throat> मीन्स जो भी इसके ऑर्गन हैं सरकार के, उनमें कोई एक दूसरे में हस्तक्षेप नहीं करेगा। और डिवीज़न ऑफ पावर है, जैसे सेंटर और स्टेट के बीच, तो कोई विवाद होगा तो किसी का पक्ष जुडिशियरी नहीं लेगा। रूल ऑफ लॉ है, मीन्स संविधान में जो चीज़ें लिखी गई है उसी के अकॉर्डिंग है जो शासन चलाया जाएगा, ऐसा नहीं है कि जो मन करेगा, है ना, आप करेंगे। इसके बाद है जो इंडिविजुअल का राइट है, जैसे हम में चाहे आपको सभी को क्या मिला हुआ है, फंडामेंटल राइट मिला हुआ है, और पुलिस वगैरह भी अकाउंटेबल है ना होने चाहिए। इसके बाद है जो यह पॉलिटिकल राइट और लीगल मीन्स राइट है, एक प्रकार से यह कहिए कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म है। तो पॉलिटिकल वाले जो हैं यह क्या है, सरकार की जो डिस्क्रिशन डिस्क्रिशन पावर है, है ना, तो इस पर लिमिट लगाता है कि सरकार ऐसा नहीं कि कुछ भी कर दे, तो इसके लिए है आपका पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म। लेकिन लीगल क्या है, तो यह है जो हमारी आपकी यानी इंडिविजुअल की क्या करता है, यह है जो राइट को प्रोटेक्ट करता है। अब जो लास्ट बातें इसकी, यह क्या है, तो डिफरेंस क्या है संविधान और संविधानवाद में डिफरेंस क्या है। तो हमने अभी चर्चा किया कि संविधान कुछ नहीं, एक दस्तावेज है, और यदि आप संविधान को लागू कर देते हैं तो वह बन जाता है सिस्टम, है ना, यह बन जाता है एक फिलॉसफी, एक आइडियोलॉजी है जो कि इम्प्लीमेंट करने हैं। तो यही संविधान एक डॉक्यूमेंट है और यह एक सिस्टम है, ठीक है। यह आपको मूर्त दिखेगा संविधान, लेकिन संविधानवाद दिखेगा नहीं, है ना। उसके बाद है जो आपका यह मीन्स है और गोल है। हमारा गोल क्या है? संविधानवाद तक पहुंचना, ठीक है। इसके बाद है जो किसी देश का यह बेसिक लॉ है, जबकि यह सिस्टम है, है ना, based on the constitutional government, ठीक है, यानी बेस्ड ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन मैं बात करूँ तो यह बेसिक लॉ है, है ना, कौन वाली? कॉन्स्टिट्यूशन। और यह लॉ पे, उसी लॉ पे बना हुआ, क्या मतलब उसी लॉ पे कहिए या फिर आप कह सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन पे बेस्ड यह सरकार की निर्माण करता है। इसके बाद यह सरकार को बतलाता है कि आपका क्या है पावर का स्कोप, और यह है जो क्या करता है, लिमिट करता है, रिस्ट्रिक्ट करता है सरकार के पावर को। इसके बाद है जो कई सारी और भी वाद विवाद इसमें हैं। तो इस प्रकार से हम देखें तो अब आप आंसर करने के स्थिति में होंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन और कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म क्या है। तो बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। बाकी कमेंट कर करके आप बतलाएं फ्रेंड्स, इसमें थोड़ी मीन्स ज़्यादा टाइम लग गई, नंबर ऑफ कई बार हमने वीडियो बनाने की कोशिश की तो आसपास से साउंड वगैरह आ जाते हैं और कई प्रकार की समस्याएं आ जाती हैं, ठीक है। तो खैर कोई नहीं, फिर भी हम चीज़ों को जारी रखेंगे। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye to all of you.